तो इसको आज 3 weeks complete हो गये है तो इसके क्या-काई symptoms है तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो में अखिर तक बने रहे है लाश्ट तक और इसके पिछले वीडियो भी आप second week और first week का भी वीडियो आप देख सकते हो क्या-काई symptoms दिखाई दिये थे तो चलिए यूडियो को आप शुरू करते हैं तो गाई जी यह रही हमारी स्टेप नहीं अभी इसको 3 weeks complete हो गये है आज ही इसको 21 डे हो गये है पूरे लास्ट मेटिंग से तो यह कुछ इस तरह की दिखाई दे रही है लास्ट 3 weeks में देख सकते हो आप तो guys इसमें कुछ changes आये है वह मैं आपको बताना चाहूँगा तो guys मुझे तो इसका second week में वह white discharge निकलता है वह मैंने देखा उसके बाद दूसरा जो symptom है वह है उसका behavior थोड़ा सा change हो गया guys पहले से और तीसरा symptom जो है इसको भूब बहुत ज्यादा लग रही है तो यह खाना थोड़ा ज्यादा खा रही है guys और अगला जो symptom है इसका color जो है guys meeting के बाद से थोड़ा थोड़ा dark color होना चाल हो गया है मुझे तो यह changes दिखाई देया है और अगले symptom के बात करूं guys तो आप यह देख सकते हो कि आपको भी थोड़ा सा चेंज इसमें नजर आ रहा होगा है इसका जो यह नीचे का portion है यह थोड़ा सा भी नीचे को आ गया है और थोड़ा सा फूल गया है और इसके बाद मैंने अभी guys इसके डाइट में लिवर टॉनिक अड़ कर दिया है और एक दो दिन के बाद मैं इसको मल्टी विटैमिन और कैल्चेम भी चालू कर दूंगा लिवर टॉनिक से क्या होता है guys बहुत लोग बोलते है कि इन दिनों में 20 दिन के बाद कुछ तो खाना छोड़ दीती है तो यह तो इसने तो ऐसा अभी तब नहीं किया है guys मुझे तो ऐसा कुछ नहीं दिखाई दिया लेकिन फिर भी मैंने इसमें इसकी डायट में लिवर टॉनिक अड़ कर दिया है तो guys यह थे कुछ इस सिंटम्स जो मुझे इसमें दिखाई दिया है तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना शेर कर और चैनल को सब्सक्राइब करना और इसके आगे के भी 4 विक्स और बेकिता रहूंगा इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो मिलता आगे लिए तक अफाना बादार है